कि दूगलड है जिसको एक का नाम है एक का नाम का मतलब होता है ये जो अरिया होता है इस ए्याक को होता है इसके बेस पे हम यह एरिया का अनलाइज कर सकते हैं ठीक है और इसमें भी यह फास्ट मोमेंटम आएगा या नहीं आएगा इसकी स्टेडियां भी अलग रहती है तो हम दोनों तीनों चीजों को थोड़ा सा इस में डिसकस करेंगे इसके स्वाल हों क्योंकि को चल रही है तो वहां बनते हैं और और कुछ है जिसको बोलते हैं कवर स्पेस की दोड जिसके अंदर स्पीड मिलती है तो जो ब्रेकआउट में डिएज़ ठीएल से पहले एक स्लेंट का ब्रेकाउट के बाद की जो रहती है वह फास्ट मूव होता है तो इसको आफम बोलेंगे ठीक है फ्री मूव ने फास्ट मूव और ठीएरिया को बोलेंगे डीए वाला एरिया जिसके अंदर मार्केट आता है यह तो ट्रेप बिछाता है ठीक है ट्रेप बिछागे ऊपर निकल जाएगा या उसको शक्षिच करके डीएफम से एफम में जाएगा और डीएच्ट जिएल तक वह बिना ज्यादा कोई तो हमें क्या करना है FM की study में करनी है उस study से आपको यह पता से लेगा कि आपको dynamic POC box के अंदर कहां पे entry लेनी चाहिए मान लो कि आप यहां से बेठे हो और यह मुव पूरा capture करना चाहरे हो इससे पहले आपका काफी नुक्सान premium erosion कर देगा अगर मार्केट को यहां आना भी है तो हमें बेस्ट प्लेस चूज करना पड़ता है कि कौन सा बेस्ट प्लेस होगा जहां पे अपने को अच्छा मूव मिल सकता है तो उसमें हम maturity देखते हैं चीजें देखते हैं और एक दो बार ऐसा होना चाहिए जिस अगर आपका जो मूव फास्ट आया है ना कवर जोन के अंदर चोटा मूव फास्ट रिट्रेस्मेंट पर पस्ट से आता है वह चोटा होता है अगर हम इसके हिसाब से अगर देखेंगे तो यह 38 या 50 के आसपास मुश्किल से 50 का आसपास तक जाता है इतना नहीं होता ज्या एक पर जाता है पहतने करने वह तप्री आतरा करने से पहले आपको नीचे के लिए वह पजल करता में लोस दिखाते हम SUPER लोट करो वहिसाने marketers के अंदर होते हैं अपना इसके अंदर होगे तो अपने इसके अंदर हो डाइनमिक दिएसडल से पहले ज daíक की परफ्ते उसके बाद ही तो सन्रेज में मार्केट जब समय करता तो उसी के दा जीन बाद और समय नहीं के बनाता है ठीक है वहां पे बहुत चोटा सा एक रिट्रेस्मेंट बना लेगा फिर गिरावट देदेगा कई-कई-कई बार वह 80% बाहर निकलता है जिसमें हम इसके ब्रेक आपको यहां के अब को यहां के आजब आपको यहां के आजब गोल्डन 10 परसेंट जैसा कुछ मिल जाता है जिसको भी आप्टेड कर सकते हो तो अब देखते हैं एक तो वह सामेरिया और यह अपनी एक ब्रेक करता है और इसका सक्षिथ का राद होता है दिए-फम के अंदर और यहां के वह की में मुटा उनकी कि दोत सब्सक्राइब करने के दि आमंगे सब्सक्राइब कुम्हार्ट एच्छी दोड़ जिसमें हमारा सबसे बड़ी जो मिस्टेक्स जो रहती है पिंपॉइंट एरिया अटेंड करने में हम कई जगह के पिन पॉइंट करते हैं मान लो कि हम ऐसे पिन पॉइंट करते हैं जो कि डिसडील प्रेकडाउन पे हैं वो हमें फ्री फ्लो दे देते हैं उपर की साइड में लेकिन ऐसे पिन पॉइंट हम देखते हैं जो कहीं न कहीं डिसकाउंट भी होते हैं और कहीं न कहीं एक POC box के अंदर अपर वाले portions में होते हैं वो premium erosion वाले जगह बनती हैं यानि कि उसको एक puzzle zone को पार करना होता है जिसको हम बोलते हैं POC dynamic area तो वहां पे हमारे premium erosion के ज़्यादा chance होते हैं आप यहां पिंपॉइंट भी पकड़के सफलता ज़्यादा पड़ी नहीं ले पाओगे कहीं नहीं आप यहां आते हैं यहां अगर आपने यह लिया है यहां आते हैं यहां पर आप नुक्सान खाजा होगे तो इसकी maturity को पहचाना बहुत जरूरी होता है कि maturity कहां आएगी तो इसके जो जितने भी हम अगर इसकी deep study में जाएंगे तो इसका यह वाला डी fm area और यह यहां से इसके लोजिक निकल के आएंगे ठीक है यह जो फास्क मुव के आवज में चलना और यहां की के बाद माइनस बनना माइनस बाद में थैराओ लेना इंगल्फिंग करना और उसके बाद जाना यह सारे पड़ाओ हो जिसको हम यहां गोल्डन 10% से देख रहे हैं इस तो यहां से भी एक इंडिकेशन आपको नीचे के एरिया का निकल गया आएगा तो काफी जगह आप इस एरिया का फाइदा उठा सकते हैं तो हम इसमें जो फास्ट मूग कई तरह के होते हैं एक तो फास्ट मूग है यह कबर स्पेस का एक हमने आपको क्या बता है अगर आपक जैसे यह आ रहा है तो यहां से आपको एक फास्ट मूग मिल गया फिर आपको एक फास्ट मूग मिल गया यहां आपको प्रीमें मिल जाते हैं तो यह हो गया आपका इसके बीच में सिरफ पजल होता है कोई भी एरिया करते हैं कि हमें ट्रेड करना है तो हमें इन चीजों का विशेश कर ध्यान रखना होगा कि डायनमिक प्योसी कहां बन रहा है वहां होने वाला सभाव कैसा है फिवो आटेश्मेंट और यह एपशी आपर और बाकी की सारी चीजें देखते हुए हम उसमें लेंगे तो जहां भी आपको यहां पर फास्ट मूँ मिल रहा है तो कवर एरिया तक आपको पूरा फास्ट मिला उसके बाद मार्केट ने पजल किया जो यह गड़ कवर किया तो तीन के अंदर मार्केट शिमट गया यानि कि करीबं पंताल जो एरिया होता है एफम एरिया और उससे डीए एफम एरिया के बेसिटेश पर और कई वार जो पिन पॉइंट हम नीचे से पगड़ते हैं जो आफ्टर डीएजडियल ब्रेकडाउन है वहां आपको फास्ट मूँ मिलने के चांसे ज्यादा रहते हैं तो वहां से मिल जाते हैं लेकिन अगर हम एक कवर दोड़ के अंदर अगर कोई धून रहे हैं तो हमें बचना होता है डाइनेमिक प्योसी डीएफम एरिया और उसमें होने वाले गतिविदी उसके बाद मचियोर्टी चार्ट सकतर अगर आप पैटरंस के जरीए देखोगे तो यहां क्या देखो तो आप इसमें भी अगर यह देखोगे तो कहीं ना कहीं डीएफम ने आपको इस जगह से बचा लिया ठीक है या फिर आपको जल्दी कवर कर वाद लिया वाप किसे नई अपोर्शनेटी मिल यहां की गॉल्डटन टैन परसेंट को आप ट्रेड कर लोगे ठीक है यह चीज मेरा कहने का मतनब है अइस से मार्केट ने यहां दूरी टैक करी एक रिट्रेस्मेंट ले तो वह एंगल में यहां का रहा घटता है तो पिर ना कही उसको कितना टाइम लग लग लिया अगले वाले में कितना टाइम लग रहा है यह तो यह जो दाइरह है यह भी इंपोर्टेंट है और आने का तरीका अब यहां पर वह अगर दुबारा उसको क्विक्ली अटेंड कर रहा है अभी अटेंड किया हुआ है एक पावर है तो मेरा देगो काईने का मतलब क्या होता है इस एक पावर होती है अब यहां यहीं दी अटेंड किया यहां से बरने स्टार्ट होई दी अब बाद में मार्केट में इसका इसको snazpe सबसे जाधा लिआ요 फिर यह दुबारा यहां पावर लेने के बाद में यह सर्फेस कितना कम हुआ और कितनी जल्दी बन के वापिस आ रहा है यानि कि माच्योटी बहुत जल्दी में हो रही है तो यहां पे आरे बिहेवियर और अगर मैं कहता हूं कोई तो प्रेंड बदल रहा है यानि कि वह आप उसको इसके साइन लेते हैं फिर उसके एसाफ से केंडल स्टिक चीजें देखके आप चाहो तो यहां पर आप उसको कवर कर सकते हो आप यहां से भी ले सकते हो कि एक चोटे एसल के सब्सक्राइब और किसी का कोई सब्सक्राइब को तोड़ता है कि उसे यहां तक आना था वह एकदम से यहां से सीधा यहां पड़ाव नहीं मार सकता है मतलब कहने का मतलब पहला पड़ाव चोटा फिर दूसरा बड़ा ऐसा नहीं करता है तो वह बाद में इसको त्रेप किया यानि कि वह लोग जो चोटा एसल की उमीद में इस ब्रेक आउट पर जंप नहीं मारते उन लोगों के लिए एक चोटा एसल प्रोवाइड करता है और ग्रवाइड करने के बाद में उन लोगों को ऐसे एंगल दिखाता जिसमें यह वाले एंगल तूटते वे यह वाले इंगल टूटते वे दिखते तो उनके लिए यह क्या हो गया जो आप कहरे होई तो यहां जोन बना पहला जोन ही यहां मिसको रेटेलर ब्रेक आउट अट कि रिटेलर ब्रेकाउट के बाद एक तो वो लोग जो फो में कुदे हैं एक वो लोग जो जिनको चोटे चाहिए होते हैं यानि कि एक उनके लिए श्विंग दे दिया स्विंग देने के बाद मार्केट करके उपर रिचाए तो यह हो गया जब नेक्स टाइम यह आता है तो यह आपको शिखाएंगे तो आप और आप को ऐसा जो लगाता लगाता अगर इसी वह में नीचे चलता रहता रहता है इस लेकाए जैसे न हम किरते हैं लेकिन मार्केट को जाधा लंब नहीं जाना नहीं जाना नहीं जाना न तो उसको सिरफ सप्थ ऑपर भी मैं siitä करते हैं वह नहीं इसने को टोड़ा यानि कि टोड़ता है और वहां पर बालबन को सबस्क्राइब burning Ст 노래 लेकिन यहां पर कि यहानि कि जो बाइंग साइड में जो स्टेंथ मिलनी है वो स्टेंट घटती नजर आ रही है क्योंकि जल्दी वापिस अर्टेंट करने के लिए आ रहा है इससाब से हम उसकी पावर और चीजों को और ऊपर का एरिया देखो एक एरिया के आर्शा अब आप यह देख सकते ह करते हैं जो हमें बेनिफिट देने की बजाए है वहां केंडल कोरिलेशन ज्यादा होने की वजए से चोटे-चोटे-चोटे ऐसल से ज्यादा देखने पड़ जाते हैं अटेंड करना में फिर हमारे हाथ बड़ा एरिया हाथ लगता तो उस चीज का सोल्यूशन अगर हम दे अगर कम पैसे में रेट करें तो आप यहां नहीं कमा पाओ उस से पहले आपको एसल देखने हम स्के यहां भी बैठ गया भी जिसको यह यहां इंट कर लोगे लेकिन जोंचोटा अगर शार्ना पड़ेगा इस एरिया में क्या कर सकते हैं इस एरिया में अगर माहन लो आपक इधर जाएगा अभी completely इस एरिया में परिपक्वता नहीं दिख रही तो आप यहां से selling कर सकते हो तो selling आपको नुकसान नहीं देगी लेकिन आप फास्ट बाइंग मुव देख रहे हो जैसे हम फास्ट मुव देख रहे हो यहां से नहीं मिलके आपको आगे कही maturity पे मिलेगा तो आप कहां अटेंड करोगे वह चीज़ देखने ही जरूरी होगी तो FM आपको उसमें बहुत help करेंगे पियो सी जो डाइनमिक हम बनाते हैं वह आपको इस चीज़ में बहुत अच्छा help करेगा पियो सी पियो सी के अंदर के surface area और मैं आपको यह भी बताता हूं कि जब किसी area जैसे कोई भी pattern है वह pattern भी कही ना कही maturity होती है तो अगर ऐसे ऐसे करके कोई एक pattern बन रहा है तो अगर उसमें multi wave बनने लग जाती है वह इंडिकेट करती है वह maturity इंडिकेट करती है ठीक है या फिर abnormal कोई और behavior कर जाए कि एक उपर की नीचे की trip होने के बाद में अगर वह फास्ट हो रहा है मतलब कोई पुस्पा एंगल बनाए कुछ ऐसा एंगल बनाए जो ट्रेपिंग मजबूत एंगल बनाए maturity के आसपस ऐसी चीजह है जैसे इसमें हम यहां पे यह देख रहे हैं इसके basis पे वह हमें maturity इंडिकेशन करते हैं उसके basis पे यहां ऊपर की ट्रेपिंग भी हमारे लिए इंपोर्टेंट थी रोंगयों का सर्फेस भी गटना है बाकि आप यह पड़ाओ देखो के ना यह पड़ाओ के लिए गलग दूरी दिखिए और यह पड़ाओ में ज्यादा टाइम वाइस है य इस से आपको काफी इन चीज़ों को डिशल लेने में मिल जाती है कई बार के हम यहां होके भी गलत हो है और कई वार क्या है कि हम सही एरिया नहीं चूज करने की वज़े से हमारा गलत हो जाता है तो उस पे हमें और सार पैनलाइज डेप्स में जाना पड़ता है और एडवांस होना पड़ता है इस पूरे मूग के अंदर भी हम देखते हैं ऐसी जगहें जैसे मालों यहां के आस और अधाईवीर्ट कर सकते हो उस समझे के यसाव से कि अभी नहीं हो एक आपको आन्दर अस यहां पर ед i तो यहां से अटेंड नहीं करेगा तो डिया पुर स्मार्ट ली अटेंड किया जा सकता है उपर के साइड में बहुत चोटे अच्छा काम आता है और यह उस चीज को ज़स्करने में भी काम आता है जिसमें बायर एक अचल देख रहा है कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा काम आता है